हमारे पास आज एक मदर बोड आया हुआ है जिसका प्रॉब्लम यह था कि यह नो डिस्प्लेय में था और हम इसको रिपेर कर दिया है और आपको हम इसका जो कॉंफिग्रेशन है उसके बारे में बताते हैं इसमें पहला तो यह ग्राफिक काड लगा हुआ है असुसका ग्रा कि सबसे पहले इसका मदर बोड के बारे में आपको बताते हैं इसमें मदर बोड जो लगा हुआ है इसमें मदर बोड आउस्रोफ का लगा हुआ है इसका मॉडल है ए 320 M-HDV इसमें AMD का प्रोसेसर लगता है इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ उस प्रोसेसर का है प्रोसेसर AMD Ryzeon 5 3600 का प्रोसेशर का मैंने आपको इसमें बताया इसमें AMD Ryzeon 5 3600 उसके बाद आपको इसका रहम का बताते हैं इसमें जो रहम लगा हुआ इसमें एक्सपीजी का रेम लगा हुआ है एक्सपीजी 8GB DDR4 का रेम लगा हुआ है इसमें 8 8GB का दो रेम लगा हुआ है जब लगा हुआ है